हाय फ्रेंड्स, मैं मीना, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे करेले का चिप्स। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। करेले का चिप्स बनाने की सामग्री है 250 ग्राम करेला है, जिसे हमने अच्छे से धोकर कट कर लिया है। कट करने के बाद हमने बीज को हटा दिया है। इसी तरह से कट करना है। 1 बड़ा चम्मच Red chilli powder, 1 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच हरा धनिया पत्ता बारीक कटा हुआ, 1/4 चम्मच अमचूर पाउडर, 2 चम्मच बेसन, 1 चम्मच चावल का आटा, 1 बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर, नमक स्वाद के अनुसार, 1 बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, 7 से 8 करी पत्ता बारीक कटा हुआ। बड़े बॉल में हमने करेले को रख लिया है। बेसन डालेंगे, चावल का आटा, कॉर्नफ्लोर, करी पत्ता, धनिया पत्ता, नमक स्वाद के अनुसार, रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, अमचूर पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट। सारे सामग्री को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। सारे सामग्री को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसमें हमने बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। अब इसे हम 10 मिनट के लिए रखेंगे। 10 मिनट के बाद हम तेल में फ्राई करेंगे। कढ़ाई में हमने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। मीडियम आंच पर हम अच्छा क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। करेले को हमने अच्छा क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लिया है। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह से हम बाकी के बचे हुए करेले को भी फ्राई कर लेंगे। करेले का चिप्स बनकर तैयार है। बहुत ही क्रिस्पी बनी है। इसी तरह से आप भी बनाइए, खाइए और कमेंट में बताइए कि मेरी रेसिपी कैसी बनी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ। धन्यवाद।